नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खास बुलेटिन अभी-अभी की। विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जनसंख्या नीति 2021-30 जारी करेंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ आज करीब 11 बजे के बाद उत्तर प्रदेश जनसंख्या नीति 2021-2030 पेश करने वाले हैं। विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर सीएम आवास पर यह कार्यक्रम होगा। इस आयोजन में जनसंख्या स्थिरता पखवाड़े का उद्घाटन किया जाएगा। नई जनसंख्या नीति अगले 10 सालों के लिए मान्य होगी, मतलब 2021 से लेकर 2030 तक। इसमें जनसंख्या नियंत्रण के लिए जागरूकता से लेकर परिवार नियोजन को बढ़ावा देने और हेल्थ क्लब बनाने पर जोर होगा। उत्तर प्रदेश में 2022 में विधानसभा चुनाव होने हैं और इससे पहले सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसने न सिर्फ राजनीतिक पारे को बढ़ाने का काम किया बल्कि हिंदू मुस्लिम के खेल भी शुरू होने की पूरी गुंजाइश है। सीएम आदित्यनाथ ने दो टूक कह दिया है कि उनकी सरकार यूपी में जल्द ही जनसंख्या नीति लागू करने वाली है। मुख्यमंत्री के मुताबिक जनसंख्या नीति बनकर तैयार है और उसे जल्द लागू भी कर दिया जाएगा। सूत्रों की माने तो आज विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नवीन जनसंख्या नीति 2030 जारी करेंगे। यूपी की जनसंख्या नीति को लेकर योगी आदित्यनाथ के सामने बीते दिन प्रेजेंटेशन भी दी गई थी। योगी आदित्यनाथ ने पूरा प्रेजेंटेशन देखा है और समझा है। जनसंख्या नीति का ड्राफ्ट सीएम के सामने रखा गया, जो 2021 से 2030 तक के लिए है। आईएसआईएस मॉड्यूल और टेरर फंडिंग के मामले में रॉ और आईबी के साथ एनआईए ने जम्मू कश्मीर में 10 ठिकानों पर रेड की है। जांच एजेंसियों ने कई इलाकों से पूछताछ भी की। आईएसआईएस के टेरर मैगजीन को लेकर ये छापेमारी की गई। इस मैगजीन के अब तक 17 संस्करण छप चुके हैं। मंथली मैगजीन में भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव के बारे में कवर किया जाता है। माना जा रहा था कि ये मैगजीन अफगानिस्तान से प्रकाशित होती थी, लेकिन जांच में पता चला है कि इसका प्रकाशन IS से संबंधित जम्मू कश्मीर दिल्ली की टीम करती है। अब जांच एजेंसियों ने जम्मू कश्मीर के 10 ठिकानों पर छापेमारी की है। सूत्रों की माने तो एनआईए ने सुबह दारुल उलूम, दलाल मोहल्ला, नवाब बाजार में पुलिस, एसओजी, एसडीओपी के कई अधिकारियों के साथ रेड मारी है। तलाशी अभियान के दौरान कुछ ऑफिस रिकॉर्ड, एक लैपटॉप सीज किया गया था। अदनान अहमद नदवी को गिरफ्तार किया, जो कि हाका बाजार का रहने वाला है। बता दें कि यह दारुल उलूम उत्तर प्रदेश के लखनऊ से दारुल उलूम से संबंध है। छापेमारी खत्म होने के बाद जांच एजेंसी की टीमें वापस लौट गई हैं। कोरोना की दूसरी लहर धीमी पड़ने के साथ ही भारतीय रेलवे ने उन तमाम ट्रेनों का परिचालन धीरे धीरे शुरू कर दिया है, कोविड महामारी के चलते जिन्हें बंद कर दिया गया था। वहीं दूसरी तरफ आईआरसीटीसी भी अब तीर्थ यात्रियों के लिए आस्था सर्किट स्पेशल ट्रेन चलाने जा रहा है। यह आस्था सर्किट स्पेशल ट्रेन आगामी 20 अक्टूबर को राजगीर से चलेगी और तिरुपति बालाजी, मदुरई, रामेश्वरम, कन्याकुमारी आदि दर्जनों धार्मिक स्थलों का दर्शन कराते हुए 2 नवंबर 2021 को वापस लौटेगी। कोरोना त्रासदी की वजह से देश में पर्यटन व्यवसाय भी काफी प्रभावित हुआ है, लेकिन अब जब कोरोना की दूसरी लहर काफी हद तक सुस्त पड़ चुकी है, तो ऐसे में तीर्थयात्रियों की मांग पर IRCTC Aastha circuit special train एक बार फिर से चलने जा रही है। ट्रेन राजगीर से खुलकर नालंदा, बिहार शरीफ, बख्तियारपुर, पटना, आरा, बक्सर, दिलदार नगर और दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन होते हुए तिरुपति पहुंचेगी। तीर्थयात्रियों को बालाजी के दर्शन कराने के बाद ये ट्रेन मदुरई पहुंचेगी, जहां तीर्थयात्री मीनाक्षी मंदिर का दर्शन करेंगे। मदुरई से ये ट्रेन रामेश्वरम पहुंचेगी। रामेश्वरम में तीर्थयात्री रामनाथ स्वामी मंदिर का दर्शन करेंगे। रामेश्वर के बाद ये ट्रेन कन्याकुमारी पहुंचेगी, जहां तीर्थयात्री कन्याकुमारी टेम्पल और विवेकानंद रॉक को देख सकेंगे। इसके बाद ये ट्रेन त्रिवेंद्रम पहुंचेगी, जहां पद्मनाभ स्वामी मंदिर का दर्शन होगा। इसके बाद वाराणसी में तीर्थयात्री काशी विश्वनाथ का दर्शन कर सकेंगे। तीर्थयात्रियों को विभिन्न धार्मिक स्थलों का दर्शन कराते हुए ट्रेन 13 दिन 14 रात के बाद 2 नवंबर 2021 को वापस राजगीर पहुंच जाएगी। देश में ईंधन की कीमतों पर लगातार महंगाई की मार पड़ रही है। पेट्रोल डीजल के रेट पर आज मामूली राहत की खबर यह है कि तेल कंपनियों ने रविवार को दोनों ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं की है, जिसकी वजह से घरेलू बाजार में पेट्रोल की कीमत और डीजल के दाम स्थिर हैं। बता दें कि एक दिन पहले यानी शनिवार को पेट्रोल 35 पैसे जबकि डीजल 26 पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ। देश भर में डीजल के रेट अब शतक के करीब पहुंच गए हैं। राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ शहरों में डीजल पहले से ही 100 रुपये प्रति लीटर के पार पहुंच चुका है। बता दें कि विदेशी मुद्रा दरों के साथ अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड की कीमत के आधार पर पेट्रोल और डीजल की कीमत प्रतिदिन अपडेट हो जाती है। ऑयल मार्केटिंग कंपनी कीमतों की समीक्षा के बाद रोज पेट्रोल और डीजल के दाम तय होते हैं। इंडियन ऑयल, भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम तेल कंपनी हर दिन सुबह विभिन्न शहरों की पेट्रोल और डीजल की कीमतों की जानकारी अपडेट करती है। देश की राजधानी दिल्ली में मानसून ने अब तक दस्तक नहीं दी है। 2021 का मानसून दिल्ली एनसीआर के लिए तारीख पर तारीख बनकर रह गया है। अब मौसम विभाग का कहना है कि मानसून की दिल्ली सहित उत्तर भारत के हिस्सों को आज कवर करने की संभावना है। पूर्वी हवाओं ने दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगे बढ़ने के लिए अनुकूल स्थितियां बना दी हैं और इसके लिए आज दिल्ली, हरियाणा और पंजाब सहित उत्तर भारत के कई हिस्सों को कवर करने की संभावना है। इन राज्यों के कई इलाकों में बारिश हो सकती है। आईएमडी ने शनिवार को कहा है कि पश्चिम बंगाल की खाड़ी से निचले स्तर की पूर्वी हवाएं उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ गई हैं और दिल्ली, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान तक पहुंच रही हैं। अगले 24 घंटे के दौरान स्थितियां दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के शेष हिस्सों, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के कुछ और हिस्सों के ऊपर दक्षिणी पश्चिम मानसून के और आगे बढ़ने के लिए अनुकूल बनी रहेंगी। अगले 48 घंटों के दौरान देश के शेष हिस्सों में दक्षिण पश्चिमी मानसून के और बढ़ने के लिए भी स्थितियां अनुकूल हैं। यानी कि मौसम विभाग ने 2 दिन पहले अनुमान जताते हुए कहा था कि दिल्ली में 13 दिनों की देरी के बाद शनिवार को मानसून पहुंचने की उम्मीद है। आईएसडी ने कहा था कि पिछले 15 सालों के दौरान ऐसा पहली बार है जब दिल्ली में मानसून इतनी देरी से पहुंच रहे हैं। आमतौर पर दिल्ली में मानसून के पहुंचने की तारीख 27 जून तय मानी जाती है। इससे पहले 2012 में मानसून 7 जुलाई को दिल्ली में पहुंचा था, जबकि 2006 में मानसून ने 9 जुलाई को राजधानी में दस्तक दी थी।
सरोजनी नगर मार्केट में उमड़ी लोगों की भीड़। वीकेंड होने के नाते आमतौर पर जितनी भीड़ दक्षिणी दिल्ली स्थित सरोजनी नगर में होती है उसके मुकाबले ज्यादा देखी गई। सिविल डिफेंस ड्यूटी पर लगातार लोगों ने मास्क पहनने और सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की अपील करते देखे गए। वहीं सरोजनी मार्केट की कुछ संकरी गलियों में भीड़ इतनी ज्यादा था कि पैर रखने की जगह तक नहीं मिली, लेकिन भीड़ जमाए लोग अपनी जिम्मेदारी खुद नहीं समझ रहे। कोरोना नियमों के उल्लंघन के कारण दिल्ली का गफ्फार मार्केट और नयावाला बाजार 9 जुलाई रात 10 बजे से 11 जुलाई रात 10 बजे तक के लिए बंद किया गया। गफ्फार मार्केट और नायवाला बाजार की कई तस्वीरें सामने आ रही थी, जहां लोग मास्क पहने हुए असामाजिक दूरी का पालन करते हुए दिखाई नहीं दे रहे थे, जिसके बाद प्रशासन द्वारा संज्ञान लेते हुए 2 दिन के लिए मार्केट को बंद करने का फैसला किया गया। इससे पहले लाजपत नगर मार्केट को भी कोविड से संबंधित जरूरी सावधानियां न बरतने के चलते बंद कर दिया गया था। प्रशासन की सख्ती से साफ है कि नियमों का पालन नहीं किया जाएगा तो बाजारों को बंद करने में देर भी नहीं होगी। गफ्फार मार्केट, जिसे मोबाइल, गैजेट इत्यादि के लिए जाना जाता है, कई लोग ऐसे नजर आए हैं जिन्होंने मास्क नहीं पहना या कैमरे को देखकर तुरंत हरकत में आ गए और मास्क पहन लिया। कोरोना वायरस की दूसरी लहर की गति कुछ ही दिनों पर धीमी पड़ती हुई नजर आ रही है। इसके बावजूद भी लोग लापरवाही कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड समेत कई राज्यों में पर्यटक कोविड प्रोटोकॉल्स का जमकर उल्लंघन करते नजर आ रहे हैं। ऐसे में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने राज्य सरकारों द्वारा हिल स्टेशंस और पर्यटक स्थल में कोविड-19 के प्रसार को रोकने के लिए कदम उठाने की समीक्षा की है। केंद्र ने राज्य को कोरोना से जुड़ी 5 फोल्ड स्ट्रेटजी को फॉलो करने के लिए कहा है। बैठक के दौरान गोवा, हिमाचल प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल राज्यों में कोरोना स्थिति के मैनेजमेंट और टीकाकरण की स्थिति पर चर्चा की गई। केंद्रीय गृह सचिव ने हिल स्टेशंस और अन्य पर्यटन स्थलों में कोविड प्रोटोकॉल्स के उल्लंघन करती दिखाई जाने वाली मीडिया रिपोर्ट्स पर बात की और राज्यों से सावधानी बरतने के लिए कहा। उन्होंने जोर देकर कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुए हैं। राज्यों को मास्क पहनने, सोशल डिस्टेंसिंग और अन्य निर्धारित प्रोटोकॉल्स का कड़ाई से पालन सुनिश्चित करवाना चाहिए। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।